Welcome back to my channel Hala dress ideas. Viewers, आज मैं आपके साथ छोटी बच्चियों की ड्रेस की डिज़ाइनिंग शेयर करने वाली हूँ। डिफरेंट आइडियाज़ आपके लिए लेकर आई हूँ, Frock के और कैजुअल वेयर दोनों के आइडियाज़ आपके लिए लेकर आई हूँ। आप प्लेन और प्रिंटेड फैब्रिक को यूज़ करते हुए बच्चियों के लिए Frock बना सकती हैं, शर्ट डिज़ाइन करना चाहती हैं, शॉर्ट Frock डिज़ाइन करना चाहती हैं, साथ अगर आपने ट्राउज़र डिज़ाइन करना है बच्चियों के लिए या ट्यूलिप शलवार करनी है, डिफरेंट आइडियाज़ आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। आप कोई भी आइडिया यहाँ से ले सकती हैं। Frock की डिज़ाइनिंग अगर चाहती हैं तो Frock भी आप यहाँ से देखकर अपने बच्चियों के लिए डिज़ाइन कर सकती हैं, या फिर आप स्क्रीनशॉट लेकर किसी टेलर को दिखाकर इस तरह की ड्रेस की डिज़ाइनिंग भी करवा सकती हैं। डिफरेंट आइडियाज़, कलर कॉम्बिनेशंस बहुत ही प्यारे हैं। आप प्रिंटेड फैब्रिक लेकर उसको यूज़ कर सकती हैं। आपने अगर प्लेन फैब्रिक यूज़ करना है तो उसको लेसेस के साथ डिज़ाइन कर सकती हैं। कलर कॉम्बिनेशंस डिफरेंट चूज़ कर सकती हैं। बहुत ही प्यारी डिज़ाइनिंग। अगर आपने पार्टी वेयर के लिए बच्चों को Frock डिज़ाइन करना है तो उसके आइडियाज़ भी आप यहाँ से देख सकती हैं कि किस तरह से फैंसी लुक दी जा सकती है। प्लेन फैब्रिक में आप फैंसी लेसेस को यूज़ कर सकती हैं, या फिर अगर आपने एम्ब्रॉयडरी वाला फैब्रिक लिया है तो उसको भी आप डिफरेंट तरीके से रिबन्स लगाकर डिज़ाइन करवा सकती हैं। कटिंग और stitching स्टाइल आप दोनों यहाँ से देख सकती हैं कि किस तरह का कट आप दे सकती हैं अपनी बच्चियों के लिए, जो कि उनको प्यारी खूबसूरत लुक भी देगा और कंफर्टेबल भी हो उनके लिए। जैसा कि आप यहाँ पर देख रही हैं, यहाँ पर Frock को लेस के साथ डिज़ाइन किया गया है और अगर आपने बटन के साथ डिज़ाइनिंग करनी है आप बटन्स को भी यूज़ कर सकती हैं। फ्रिल स्टाइल में Frock बनाना चाहती हैं तो थोड़ा अगर आपने फैंसी लुक देना है तो आप टेल स्टाइल दे सकती हैं। आपने अगर नेक लाइन को खूबसूरत बनाना है तो आप उसके ऊपर बारीक गोल्डन कलर की रिबन को यूज़ कर सकती हैं, पर्ल्स को यूज़ किया जा सकता है। मल्टीपल आइडियाज़ आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख रही हैं, यहाँ पर भी साइड ओपन स्टाइल में Frock डिज़ाइन किया गया है। आप रिबन्स को यूज़ कर सकती हैं, टसल्स को यूज़ कर सकती हैं और अगर आपने स्लीव्स को डिज़ाइन करना है तो आप उसको फ्रिल स्टाइल में बना सकती हैं। प्लेन कुर्ता स्टाइल बनाना है तो वो भी आप राउंड दामन के साथ बना सकती हैं। शॉर्ट Frock बना रही हैं तो उसको आप साइड ओपन स्टाइल में बना सकती हैं, साथ आप डोरी यूज़ कर सकती हैं। डिफरेंट आइडियाज़ हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख रही हैं, यहाँ पर Frock डिज़ाइन किया गया है प्लेन और प्रिंटेड दोनों के फैब्रिक को यूज़ करते हुए। और अगर आपने लेसेस को यूज़ करना है तो उसके आइडियाज़ भी आप यहाँ से ले सकती हैं।
अगर आपने विंटर के सीज़न के लिए बनाना है तो आप वेलवेट का फैब्रिक यूज़ कर सकती हैं, आप खद्दर का फैब्रिक यूज़ कर सकती हैं बच्चियों के लिए भी, आप जो कि कंफर्टेबल भी होगा और वो इजीली उनको कैरी भी कर सकती हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख रही हैं, रेड कलर का Frock है, सिंपल सा गोल्डन लेस के यूज़ करते हुए इसको डिज़ाइन किया गया है। आप कलर कम्बिनेशन यहाँ से देख सकती हैं कि किस तरह का कलर कम्बिनेशन यूज़ करते हुए आप अपनी बच्चियों के लिए Frock डिज़ाइन करवा सकती हैं। चाहे तो आपने शर्ट डिज़ाइन करनी है, आप कोई भी स्टाइल अपनी बच्चियों के ड्रेसेस को दे सकती हैं। मैं अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी बता सकती हैं कि आपको किस तरह के आइडियाज़ चाहिए या आपको किस तरह के आइडियाज़ अच्छे लगते हैं, ताकि उस तरह की डिज़ाइनिंग मैं आपके लिए लेकर आती रहूँ।